दोस्तो यह कहानी है एक छोटे से बच्चे की जो अंधेरे से डरता था वह बच्चा बड़ा होकर अपनी आइडिया और जुनून को लेकर इतना निडर हो जायेगा कि सारी दुनिया आज उसे विस्क टेकर के नाम से जानती है हाँ मैं बात कर रहा हूँ एलॉन मस्क की यह बंदा इतना जिद्धी है कि एक बाद जो ठान लेता है उसके बाद फिर अपने आप की भीने सुनता वह उसे पूरा करके ही छोड़ता है दोस्तो जब एलॉन मस्क ने अपनी कंपनी गेरा सो करोन में बेची तो वह चाहते तो पूरी जिन्दगी ऐसो अराम से गुजार सकते थे लेकिन उन्होंने एक ऐसा सपना देखा कि मंगल ग्रह पर वह एक इंसानी बस्तियां बनाएंगे लेकिन लोगोंने उनको पागली कहा लेकिन अपने जिद्ध का वह पक्के थे मिसाइल खईदने रसिया चले गए लेकिन वहां भी उनकी बात नहीं बनी वह ठान लिये कि अपना खुद का राकेट बनाएंगे उन्होंने अपनी टीम इकठी की शुरुवात में उनकी तीन मिसाइले फेल हो गई फिर उन्होंने अपनी बची हुई जमापूंजी से और अपना धर की वी रख कर फिर एक बार अपना सब कुछ दाओं पर लगा कर काम किया इस बार हुआ कामयाब हो गए एलाउन मस्क की कमपनी दुनिया का पहला यूजबल गॉकेट बनाने की कमपनी बन गई उसके बाद नासा ने फंडिंग दी आज बहुत सारी कमपनियों के मालिक है वह दोस्तो कामयाबी की आइडियास सब के पास होते हैं लेकिन उस आइडियास को अपनी जियल लाइफ में बदलने के लिए पागलपन लाखों में से किसी एक के पास होता है लाखों में से किसी एक के पास ही बीर से अलग चलने का होसला होता है इस दुनिया को देखने के लिए अलग नज़त रखता हैं क्या आप में वह हैं आपके पास कोई आइडिया या कोई ऐसा बड़ा सपना जिसके लिए आप पागलपन की सारी हदे पार कर दें यदि है तो अपने कमेंट सक्षन पर जुरू बताएं देखो दोस्त जिंदगी के इस दौर में बहुत अधिक मुस्किले आएंगी उन मुस्किलों को हरा कर जो खुद को फुरूप करता है वही व्यक्ति आगे चलकर अपने सारे सपनों को खकीकत में बदलता है यदि आपका कोई सपना है जिसे आप अपनी जिन्दगी में सर्च करना चाहते हैं और उसे दुनिया के सामने एक्जामपल बनाना चाहते हैं तो कहने देजे दुनिया को जो कह रही है बस आप अपनी इमानदारी और पूरी लगन से अपने काम को करते रहे यकीन मानो दोस्त, एक ना एक दिन दुनिया आपको सलाम करेगी, अंत में काम्याबी के तीन नियम याद रखें, खुद से वादा, मेहनत से ज़्यादा, मजबूत इरादा यहाद आपको यह स्टोरी पसंद आई हो, तो यीडियो को लाइक जरूर करिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लिएगा, मिलते हैं ऐसी अगली पेरादार के स्टोरी के साथ, तब तक के लिए, बाए बाए